Everyone, welcome back to my channel. So friends, आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा kajal बनकर रेडी हुआ है। फ्रेंड्स, ये homemade kajal है, ये कोई मार्केट का kajal नहीं है। एंड फ्रेंड्स, ये होममेड है बट ये waterproof है। अगर हम मार्केट का kajal एंड ये homemade kajal का कंपेयर करें तो दोनों इक्वल होगा। इनफैक्ट ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया है, तो हम कह सकते हैं कि ये मार्केट के कंपेयर में ज़्यादा बेटर kajal है। एंड इसका लुक आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना फिनिशिंग लुक आपको देगा, कितना बोल्ड लुक आपको प्रोवाइड करेगा, ये आप अच्छे से वीडियो में देख सकते हैं। एंड ये बिल्कुल डार्क कलर में बनकर रेडी हुआ है। तो इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी वो चीज़ आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ दो ग्लास लिया है एंड छः मिट्टी के दिए लिए हैं। फ्रेंड्स, आपको सिर्फ एक या फिर दो मिट्टी के दिए में ही काम चल सकता है, बट मैंने यहाँ छः मिट्टी के दिए लिए हैं। ऐसा मैंने क्यों किया है ये मैं आपको आगे बताऊँगी। एंड इसके बाद आपको चाहिए होगा, आपको जितना क्वांटिटी में kajal बनाना है उतना ही आपको बादाम लेना है। That means अगर ज़्यादा बनाना है तो आपको ज़्यादा बादाम लेना होगा, कम बनाना है तो आपको कम बादाम में ही kajal बन जाएगा। एंड इसके बाद आपको लेना है आधा कटोरी सरसों का तेल। इसके बाद आपको चाहिए होगा दो बत्ती। तो मैंने यहाँ कपास से मोटा मोटा बत्ती तैयार किया है। एंड इस तरह का कोई आप प्लेट ले सकते हैं या फिर कोई पुराना सा बर्तन भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए हम देखते हैं कि इसे हमें कैसे प्रोसेस में लाना है। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप इस बत्ती को जो आपने तैयार किया है कॉटन से या फिर मार्केट मार्केट वाला बत्ती, उसे आप सरसों का तेल में अच्छे से डिप कीजिए। दोनों बत्ती को आप देख सकते हैं मैंने यहाँ डिप कर लिया है। एंड फ्रेंड्स, उसके बाद आपको इस दिए में सरसों का तेल भी डाल देना है। आप कम कम तेल में भी इसे बना सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने पहले दो खाली दिए को नीचे रखा एंड उसके बाद जिस पर बत्ती है उस दिए को सबसे ऊपर रखा। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं करती तो नीचे का फर्श काला पड़ जाता। जब ये जलने लगता तो नीचे से भी हीट होता तो फर्श काला पड़ जाता, इसलिए मैंने ऐसा किया है। फ्रेंड्स, अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। उसके बाद आपको दिए को अच्छे से जला लेना है एंड इसके साइड साइड में दो ग्लास या फिर कोई भी स्टैंड टाइप से रख लेना है। एंड फ्रेंड्स, इसके ऊपर आपको प्लेट रख देना है। फ्रेंड्स, मैंने इस प्लेट को एक्सचेंज कर दिया है थोड़ा देर के बाद, क्योंकि इस प्लेट में कुछ दिक्कत आ रहा था। जैसे जैसे ये हीट हो रहा था प्लेट वैसे वैसे ये ऊपर की ओर उभर जा रहा था, तो मैंने इसे एक्सचेंज कर दिया है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद आपको क्या करना है, एक बादाम लेना है एंड उसे चाकू में अच्छे से लगा लेना है। फ्रेंड्स, उसके बाद दिए में जो तेल है उसी पर आपको इसे डिप करना है एंड दिया जो जल रहा है उस पर ही इसे जलाना है। जैसे जैसे ये जलेगा वैसे वैसे आपका kajal बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में तीन बादाम को जलाया है एंड तीन बादाम से kajal तैयार किया है। आप चाहे तो ज़्यादा बादाम से इसे तैयार कर सकते हैं, बट मैंने सिर्फ यहाँ तीन बादाम ही यूज़ किया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छा सा kajal बनना स्टार्ट हो गया है। आप वीडियो में अच्छे से देख सकते हैं। अब लगभग तीनों बादाम को मैंने जला लिया है, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा kajal बनकर रेडी हुआ है। ये जो कोल है इसे हम चम्मच से स्क्रैच करेंगे। फ्रेंड्स, आपको ध्यान ये रखना है कि जब ये ठंडा हो जाए, ये प्लेट, ये बर्तन जिसे भी आपने यूज़ किया है वो ठंडा हो जाए उसके बाद ही आपको इसे स्क्रैच करना है, नहीं तो आपका हाथ जल सकता है। तो इसलिए आपको ठंडा होने का वेट करना है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ स्क्रैच कर लिया है एंड आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा अमाउंट में kajal रेडी हुआ है। फ्रेंड्स, अब हम जो हमने बादाम जलाया था उसे हम इसमें क्रश करके ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, आपको इतना क्रश करना है कि इसमें कोई भी पार्टिकल ना रह जाए, ये बिल्कुल पाउडरी फॉर्म में आ जाना चाहिए, नहीं तो अगर पाउडरी फॉर्म में होगा तो आपको kajal अप्लाई करने में थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। तो इसलिए आपको इस चीज़ का अच्छे से ध्यान रखना है, बिल्कुल इसे पाउडरी फॉर्म में लाना है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, अब आपको इसमें ऐड करना है कोई भी घी। कोई भी घी कहने का मतलब गाय का घी घर में बना हुआ या फिर पतंजलि का देसी घी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको थोड़ा-थोड़ा करके घी ऐड करना है, क्योंकि अगर आप एक ही बार में ज़्यादा घी ऐड कर देते हैं तो इससे अगर ये लिक्विडी फॉर्म में आ जाता है तो ये kajal फिर कोई काम का नहीं रह जाएगा, क्योंकि ये waterproof भी नहीं रह जाएगा एंड ये बहुत ज़्यादा बोल्ड लुक भी आपको नहीं प्रोवाइड करेगा। तो इस चीज़ का आपको अच्छे से ध्यान रखना है, आपको थोड़ा-थोड़ा करके घी ऐड करना है ताकि इसका जो थिकनेस है वो आपको पता चल सके कि इसमें और ऐड करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये kajal जितना थिक रहेगा उतना ही आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि जितना ये थिक होगा उतना ही ये waterproof होगा एंड आपके लिए बोल्ड लुक क्रिएट करेगा। That means आपका kajal बिल्कुल डार्क कलर में बनकर तैयार होगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको इसे एक कंटेनर में फिल कर लेना है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ इसे फिल कर लिया है। तो अब हम इसे अपने हाथ पर अप्लाई करते हैं। फ्रेंड्स, ये दिखने में तो काफ़ी अच्छा है, बट देखते हैं ये कितना वर्क करता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बिल्कुल बोल्ड एकदम डार्क कलर में kajal बनकर रेडी हुआ है। एंड मैंने बार-बार कहा है कि ये waterproof है, तो इसका आप लाइव रिजल्ट देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल waterproof बनकर रेडी हुआ है। एंड फ्रेंड्स, आप इसे मैक्सिमम टू इयर्स तक स्टोर करके रख सकते हैं एंड ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, नेचुरल चीज़ों से बनाया गया है, तो आप इसे बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया, थोड़ा सा भी हेल्पफुल हुआ आपके लिए, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड ऐसे ही मेकअप प्रोडक्ट्स घर पर बनाने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।